Hello friends, welcome you all in our channel 21 Corners The Achievers Friends, आज हम बात करेंगे एक बहुती बड़ी टॉपिक के बारे में ये है India at United Nations Security Council, UNSC में ठीक है? एक बहुती बड़ी न्यूज है और अच्छी न्यूज है ये इंडिया के परस्पेक्टिव से ठीक है? लेकिन उससे पहले गाईज हमारे ये जो चैनल है ये कवर कराता है different exams जैसे की UPSC CDS, UPSC NDA, FCAT, बहुत सारे SSE exams, DRDO, NTPC और बहुत सारे entrance exams के लिए helpful material तो प्लीज फॉलो कीजिए गा ये चैनल और भी बहुत सारी helpful videos और material को के बारे में जानने के लिए ठीक है? सो गाईज जानते हैं big story जो basically क्या हुआ है कल United Nation में voting हुई थी और जिसमें इंडिया को as a non-permanent member as a non-permanent member UNSC में फिर से join करा ले गया है और ये हुआ है guys 8th time ये 8 बार हुआ है कि जब इंडिया as a non-permanent member UNSC सन्योक्तर राष्ट सुरक्षा परिसद जिसको हम बोलते हैं उसमें entry हो गई है इंडिया की और इंडिया इसमें unopposed जीता है guys इंडिया के opposition में कोई भी नहीं था इसका reason मैं आपको बताऊंगा अभी वीडियो में आगे okay so इंडिया को 184 votes मिले हैं 193 members है guys UN United Nation में total 193 member होते हैं और इंडिया को vote मिले हैं 184 guys minimum vote इसके लिए चीए थे 128 लेकिन इंडिया बहुत बड़े margin से इसमें जीता है जिसमें 184 का support मिला है तो आप देख सकते हैं कि इंडिया के support में कितने सारी countries हैं कितने सारे member हैं ठीक है guys जानते हैं आगे इसमें कुछ fact जो सहयुक्त राष्ट United Nations के बारे में एकदम history से जानते हैं इसका कब यह starting हुआ था और क्या क्या हुआ था ठीक है guys United Nations found हुआ था 24th of October 1945 में वैसे तो बाची चल रही थी कि June 1945 में इसकी starting की जाए लेकिन जो इसका काम start किया गया था वो 24th of October से basically 1945 से start किया गया था guys इसका headquarter है New York City में जो की USA में है और present current जो secretary general है इसके वो है Antonio Guterres guys बहुत बार exams में बहुत सारे exams में पूछ लेते हैं जैसे कि F-Cat exam में कई बारी पूछ लिया था कि secretary general कौन है तो उससे आप से पूछ लेते हैं तो यह बहुत important है as a current affair आपके लिए ठीक है और security council का जो president है वो है dang, din, q, okay यह security council के जो UNSC के president है वो यह है dang, din, q, यह भी current affair के perspective से बहुत important है, guys basically जो UN की जो main organs है वो है six है, छे main organ है UN की ठीक है, जिसमें आता है general assembly, security council जिसके बारे में हम बात करी रहे हैं, economic and social council, trustorship council, international court of justice और secretariat, ठीक है, यह six main organ है UNSC की, guys इसको आप इसमें comparison मत कीज़ेगा, जो की बाकी international organization हैं, जैसे कि WHO, WTO, इन सब में comparison मत कीज़ेगा, क्योंकि यह WHO, WTO, specialized organization है ठीक है, और basically जो six organs हैं, वो यही है ठीक है, अब देखते हैं, जानते हैं, UNSC के बारे में गईज, UNSC को सहींक्तराश्च सुरक्षा परिशत को भी बोलते हैं, हिंदी में ठीक है, और UNSC का main motive क्या है, guys, कि यह international peace के लिए यह nations के बीच globally international peace लेके आए, शान्ती लेके आए और उसके लिए यह basically found किया गया था, आपने बहुत लोगों ने सुना होगा कि UN peace keeping mission में, इंडिया की जो army जाती है, वो बहुत बार ही आपने यह सुना होगा, UN peace keeping mission का, के बारे में news में बहुत बार ही आता है, और इंडिया की, UN peace keeping में बहुत बार, बहुत सबसे बड़ी army इंडिया की जाती है, UN peace keeping mission में, ठीक है, और guys basically main motto यह है, कि जो बहुत सारे nations हैं, developing हों या developed nations हों, उनके बीच international peace और security बनाये रखें, और वो सब handle करें, और उन सब के बारे में discuss करें, और उसी तरह, जैसे कि बहुत सारे peace keeping operation होते हैं, international sanctions होते हैं, बहुत बड़ी sanctions लगते हैं, बहुत सारे nations के बीच, कभी trade में, कभी किसी और चीज में, ठीक है, तो और बहुत सारे military action, basically जो military action है, वो उनको handle करने के लिए, ये UNSC, सब कुछ वो करता है, देखता है, ठीक है, अब बात करते हैं, गाईज, UNSC के जो permanent members हैं, और non-permanent members हैं, गाईज, UNSC में 15 members हैं, जिसमें, 15 members हैं, जिसमें, जिसमें की आपका 5 permanent और 10 non-permanent members हैं, ठीक है, 5 permanent members कौन से हैं, China, France, Russia, UK और US, बहुत easier remember करना गाईज, आप ये सारे बहुत बड़े nations हैं, आपको पता ही है, ठीक है, और बाकी जो non-permanent members हैं, वो हैं 10, ये 10 non-permanent members हैं, ठीक है, Belgium, Dominion Republican, Estonia, Germany, Indonesia, Niger, और ये Saint Vincent, South Africa, Tunisia, Vietnam, इतने आपको याद रखने की ज़रुरत नहीं है, current affairs के perspective से, बहुत बड़ी permanent members पूछेंगे, अगर पूछेंगे तो, क्योंकि non-permanent member का इसले नहीं पूछेंगे, क्योंकि non-permanent members change होते रहते हैं, बार बड़ी, वो अब इनका election किस base पे होता है, वो मैं आगे बताता हूँ कि इनका criteria का आया है, ये देखिए, अगर world map के perspective से आपको देखना हो, तो ये, ये permanent members, ये US, ये, रशिया, चाइना, ये सब, ये सब permanent members और बाकी जो non-permanent members हो green में हैं, green color में, ठीक है, अब India भी बन चुका है, तो India को यहाँ पे color, इंडिया भी अब non-permanent member बन चुका है, ठीक है, अब guys basic criteria का है, guys, हर साल इसके election होते हैं, non-permanent members के election होते हैं, जिसमें से 5 नए member select किये जाते हैं, और इनका tenure जो होता है, वो 2 साल के लिए होता है, ठीक है, अब जैसे India को select किया गया, और India का tenure start होगा, June, January 1, 2020 से, और January 2022 तक, ठीक है, यह इंडिया का tenure होगा, और यह किस basis पी लेते हैं, guys, इसका कुछ criteria होता है, जैसे कि different continents से, different regions से select किये जाते हैं, ना कि एक ही जगे से, ठीक है, तो यह हर जगे, ताकि एक global basis पे इसको देखा जाए, ठीक है, 5 members लिए जाते हैं, अफरीका continent से, दो member होते हैं, Latin America States से, और दो member होते हैं, Western Europe और Other States से, ठीक है, 5 from Africa, 1 from Eastern Europe, 2 from Latin America, and 2 from Western Europe और Other States, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो इंडिया का है, जैसे कि Asia Pacific, Asia Asian States से, इंडिया का selection हुआ है, और unopposed जीता है इंडिया उसमें, क्योंकि इंडिया के opposition में कोई था ही नहीं, वो इसलिए नहीं था गाईस, क्योंकि, मैं आपको एक बारी बता दूँ, ये जो इंडोनेशिया है, इसका term खतम होने वाला Asia से, ठीक है, इसका term खतम होते ही, अब इंडिया की बारी आ जाएगी, अब इंडिया इसमें जुड़ जाएगा, और जैसे कि ये इस साल, ये जो पाकी members हैं, जैसे Belgium का term खतम हो जाएगा, 2020 में, इसका Dominion Republic का term खतम हो जाएगा, जर्मनी का term खतम हो जाएगा, इंडोनेशिया का हो जाएगा, और South Africa का term खतम हो जाएगा, मैंने बताया था, 5 member का term खतम हो, हर साल नहीं member चुनते हैं, तो इसलिए इस बारी इंडिया का selection हुआ है, Asia से और अनपोस जीता है, जिसमें कोई थाई नहीं खड़ा, ठीक है, और इंडिया को बहुत सारे जो Asia Pacific में हैं, वो 55 members आते हैं, उसमें से इंडिया को support किया है, हर country ने, कि इस बारी आप खड़े हो जाओ, ठीक है, उसमें UNSC मे तो इंडिया उस वज़े से entry कर गया उसमें, अब इसका importance जाते हैं, इंडिया के basis पे इसका importance क्या है, जैसे मैंने बताया था, January 2021 से इसका term स्टार्ट होगा, और ये basically क्या करेगा, ये as a major power इंडिया को boost करेगा, इंडिया को as a multilateralism, गैस, multilateralism वो होता है, जिसमें alliance होता है, बहुत सारे बड़े-बड़े nations का, जैसे कि China, Russia और US ये सब जो permanent members हैं, इसके basis पे इंडिया को support मिल सकता है आगे की तरफ, जैसे कि ये जो four countries हैं, ये four countries तो इंडिया को support कर रही हैं, जो permanent members हैं, लेकिन one country है, जो China है, वो support नहीं कर रही है, और अगर वो भी support करने लग जाए तो इंडिया के chances हैं कि वो permanent member में आ जाए, और यही main motive है, इंडिया का कि वो permanent member में आ जाए, इसी के लिए वो देख रहे हैं, जैसे इसमें लिखा गया है, the 2020-2021 term will be critical for India which has been pushing efforts to inform UNSC to seek permanent membership, ये साब mention किया गया इसमें, और guys ये हमारे Prime Minister ने यहाँ पे tweet करके बताया है कि वो grateful है, UNSC के member बनने के लिए फिर से, ठीक है, जो की global peace, security और equity लेके आएगा country में, ठीक है, और ये मैंने economic times का article डाला इसमें, वो इसलिए डाला है, क्योंकि guys जो हमारे representative थे, इंडिया की तरफ से UN में, T.E.S. तिरी मोर्ती थे, उन्होंने कहा कि we are entering the UN Security Council at a crucial juncture which multilateralism will be an important contribution in the shape of post-covid world, ठीक है, अब ये जो covid की situation है, इसको इसके बाद आगे बढ़ने के लिए ये बहुत जादे important है, ठीक है, और ये बहुत जादे काम आएगा, और उन्होंने ये भी का है कि इंडिया की approach होगी 5S को जानने के लिए, गाइस, current affairs में ये, में भी पूछ सकते हैं बहुत सारे exams में, कि ये 5S का जो approach है, ये क्या था UNSC में, गाइस 5S का approach था सम्मान, जिसे हम respect कहते हैं, सम्मान, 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 सहीयोग, सहीयोग, को-operation, सांती, peace और समरिधी, prosperity ठीक है, ये मैंने इदर mention किया हुआ, इसका सम्मान, सम्वाद, सायोग, सांती और सम्रिधी गाइज में मोटी वही होता है कि एकदम पूरे global world में सांती बनाए रखें नेशन्स के बीच तो relation अच्छे हो और UNSC इसमें बहुत important role play करता है इसलिए इंडिया हमेशा कोसिस करती है कि UNSC में वो permanent member बनने के लिए देखे और permanent member जल्दी से जल्दी बन जाए अगर चाइना भी support करने लग जाए आगे ठीक है और इससे गाइस चाइना को बहुत harm भी हो सकता है जैसे कि वो अभी बहुत सारे nations को जैसे पाकिस्तान को support करता है और जैसे और भी nations को support करता है अपने खली अपने trade को आगे बढ़ाने के लिए या अपने benefit के लिए ठीक है तो ये harm कर सकता है future में चाइना को इसलिए चाइना support नहीं करती इंडिया को permanent members बनने के लिए क्योंकि उसको ये डर है कि कहीं उन्हें खुद को हाम ना हो जाए ठीक है ओके गईस तो ये सब था इसमें और ये कल ही इसकी voting होई थी 17th June को इसकी voting होई थी जिसमें इंडिया को non permanent member बना दिया गया है तो थैंक यू गईस ये था आज का मना लेक्चर प्लीज लाइख शेर और सब्सक्राइब 21 Corners पर मोर बेसिक हालाइट इस्यू और हल्फुल स्टडी मटेरियल ओके प्लीज कोपरेट विर थैंक यू